हलो एंड वेलकम बैक टू माई चैनल मैं हूँ आभा और आज मैं आप सबके साथ सेयर करने वाली हूँ कॉर्ण की रेसिपी जो की बहुती कम तेल में बनी है और बहुती हिल्दी ब्रेकफास्ट है लेकिन रेसिपी को सुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल क सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे कर लें और साथ में एक चोटी सी घंटी आएगी उसे भी प्रेस कर दें जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसके लिए सबसे पहले हमने यहां अब यहां पर एक मिक्सर ग्राइंडर जार लिया है इसमें मैं एक इंच अद्रग का टुकड़ा डाल रही हूं दो से तीन हरी मिर्च और आठ से नौ मैंने यहां पर लेसुन की कलिया ली है और अब मैंने यहां पर स्वीट कॉर्ण लिया हुआ है एक कप अगर आपके पा आप उसे भी ले सकते हैं और आप इन सारी चीजों को हम पीस लेंगे और अब दस मिनट के बाद हम इस सूजी में जो हमने रेस्ट के लिए रखा था इसमें हम अपने पीसे हुए कॉन को डाल देंगे जार में थोड़ा सा पानी डाल कर मैंने उसे भी खंगाल कर डाल दिया है और अब मैं इसमें स्वात के अनुसार नमक डाल रही हूँ इसके साथ ही साथ मैं यहां पर एक टीज स्पून मैंने फ्रूट साल डाला हुआ है और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको mix करने के बाद इसे हम side में रख देंगे और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक ही size की कटोरिया ली हुई है और इसे हम अच्छे से oil से grease कर लेंगे और इसको grease करने के बाद जो batter मैंने बनाया हुआ है वो batter इसमें हम डाल देंगे इसमें आधी कटोरी से कम ही batter डालना है अब लगभग 1 फोर्थ कटोरी मैंने यहाँ पर batter डाला है इस तरीके से तीनों कटोरियों में हम batter डाल देंगे और उसके बाद हम इसे steam करेंगे steamer को मैंने पहले ही ready कर लिया हुआ है अब इसमें हम कटोरीयों को place कर देंगे और फिर इसे हम ढख कर medium flame पर लगभग 15 मिनट के लिए पकाएंगे 15 मिनट अब हो चुके हैं मैं इसके cover को हटा रही हूँ और अब चाकू से हम इसे check कर लेंगे और यह अगर पक गया है तो हम इसको फिर demold कर लेंगे यहाँ पर मैंने कटोरीयों को थोड़ी सा ठंडा कर लिया है और अब इस तरीके से चाकू की help से हम इसको किनारे किनारे चाकू लगा देंगे और इसे plate में demold करेंगे इस तरीके से हम उपर से थोड़ा सा tap कर देंगे तो यह बहुती easily हमारे नाष्टे निकल आएंगे यह देख लीजे आप कितना असानी से हमारा यह नाष्टा निकल आए और अब मैं आपको दिखा देती हूं कितना soft और कितना जालीदार यह बना हुआ है लेकिन अभी यह हमारा जो नाष्टा है यह complete नहीं हुआ है अभी थोड़ा सा और spicy मुझे करना है तो इसे हम fry करेंगे fry करने के लिए चलते हैं गैस की तरफ यहाँ पर मैंने fry pan रग दिया है गरम होने के लिए और अब मैं इसमें एक टी स्पून घी डाल रही हूं आप कुछ भी oil या घी ले सकते हैं और उसके बाद एक टी स्पून मैंने यहाँ पर सफेद तिल डाल दिया है और अब थोड़ी सी मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल लही हूं इससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है इस समय गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रहेगी नहीं तो यह जो मिर्च पाउडर है वो हमारा बहुत ही जल्दी जलने लगता है और अब हम इसे एक मिनट तक इसी तरीके से चारो तरफ घुमा घुमा कर सेख लेंगे और उसके बाद एक साइड से सेखने के बाद हम इसे एक साइड में कर देंगे अपने नाच्छते को और फिर से मैंने यहाँ पर एक टीज स्पून घी डाल दिया है और साथ ही साथ थोड़ा सा तील और थोड़ा सा लाल मिर्स पाउडर भी डाल रही हूँ और फिर से इसे हम मिक्स करके इसको दूसरी साइड में भी स्लो फलेम पर एक मिनट के लिए इसे सेख लेंगे फ्रेंट्स इसे हम दोनों साइड से एक-एक मिनट के लिए थोड़ा सा तिल और मिर्ज डाल कर सेख लेते हैं इसे ये देखने में भी बहुत खुबसुरत लगता है और डेफिनिटली खाने में भी बहुत अच्छा लगता है और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं तो फ्रेंट्स आप इस रेसिपी को एक बाद जरूर ट्राइ करिएगा क्योंकि ये बहुत हिल्दी ब्रेकफास रेसिपी है और बहुत हिल्दी और कम इंग्रेडियन्ट से बनने वाला है तो फ्रेंट्स अगर आज का ये वीडियो आपको मेरा पसंद आया है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को जरूर प्रिस करिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे थैंक यू